बिना कोई प्रिजर्वेटिव ऐड किए आज हम बनाएँगे इस तरह से एकदम टेस्टी ऑरेंज स्क्वैश। इसे केवल तीन चीज़ों के साथ हम बनाकर तैयार करने वाले हैं और इसे आप पूरे साल भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए फटाफट बनाते हैं इस रेसिपी को। नमस्कार, nishamadhurima Hindi recipes में आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है ऑरेंज स्क्वैश। इसे हम देसी ऑरेंज से बनाने वाले हैं। हम केवल तीन चीज़ों से ये ऑरेंज स्क्वैश बनाकर तैयार करने वाले हैं। इसमें हम कोई भी प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं करेंगे। इसे स्टोर करने के सारे टिप्स भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। फ्रेंड्स, इन दिनों ऑरेंज बहुत अच्छे मिल रहे हैं मार्केट में और ये देसी ऑरेंज है, ये काफ़ी किफ़ायती दाम में हमें मिल जाते हैं। अगर हम इसका स्क्वैश बनाकर रख लें तो केवल गर्मियों में ही नहीं तो पूरे साल भर हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और बनाते हैं हमारी आज की रेसिपी टेस्टी ऑरेंज स्क्वैश। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ 500 सौ ml orange juice ले लिया है। ये देसी ऑरेंज का जूस हमने लिया है। ऑरेंज जूस बनाने की वीडियो हमने ऑलरेडी अपलोड कर दी है। इसका लिंक हम ऊपर आई बटन में दे रहे हैं। यहाँ क्लिक करके आप इस वीडियो को देख सकते हैं। हमने एक स्टेनलेस स्टील का पतीला गैस पर रख दिया है। इसमें ऑरेंज जूस ऐड करेंगे। आप भी इसी तरह से स्टेनलेस स्टील के पतीले में ही इस जूस को बनाइए। इसमें हम एक किलो चीनी ऐड करेंगे। 500 सौ जूस के लिए हमें एक किलो चीनी लेना है। इसे अच्छे से मिला देंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और चीनी के घुलने तक इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। चीनी अच्छे से घुल चुकी है। जब तक चीनी घुलती नहीं है, हमें इसे लगातार चलाना है, वरना चीनी तले से चिपक कर जल सकती है। जैसे ही ये स्क्वैश गर्म होना स्टार्ट हो जाता है, इसका कलर चेंज हो जाता है। आप देख सकते हैं इसका कलर अभी पूरी तरह से चेंज हो चुका है। अभी हम गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे और इसे अच्छे से बॉईल कर लेंगे। इसे हमें काफ़ी गाढ़ा होने तक पका लेना है। इसके लिए हमें 10 से 12 मिनट का समय लगेगा। देखिए, अभी ये स्क्वैश अच्छे से उबल चुका है। इसमें अभी हम दो चुटकी ऑरेंज कलर ऐड करेंगे। ये फूड कलर हम ऐड कर रहे हैं। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आपको कलर पसंद हो तो आप ऐड कीजिए या फिर आप इसे स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा कलरफुल ऑरेंज स्क्वैश बहुत अच्छा लगता है, इसलिए हम इसे ऐड कर रहे हैं। अभी हम इसे टोटल 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। हमें इसे अच्छे से गाढ़ा होने तक पकाना है, क्योंकि हम इसे साल भर स्टोर करके रखने वाले हैं। इसमें हम कोई भी प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं कर रहे हैं, इसी वजह से हमें इसे गाढ़ा होने तक पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप चाहे तो इसमें दो चुटकी नमक भी ऐड कर सकते हैं, इससे भी ये शरबत बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मैं इसे प्लेन ही बना रही हूँ। 10 से 12 मिनट पकाने के बाद स्क्वैश अच्छे से पक चुका है और काफ़ी गाढ़ा भी लग रहा है। ये जैसे जैसे ठंडा होगा वैसे वैसे और भी ज़्यादा गाढ़ा होगा। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। स्क्वैश अच्छे से ठंडा हो चुका है।
देखिए, काफ़ी गाढ़ा लग रहा है। जब हम इसे फ्रिज में स्टोर करेंगे तो ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। अभी हम इसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लेंगे। शरबत या स्क्वैश हमेशा कांच की बॉटल में ही स्टोर करना चाहिए। इसमें ये बहुत सेफ़ रहता है। देखिए, ये स्क्वैश कितना अच्छा बना है। इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। अभी हम बचे हुए स्क्वैश को इस कांच के जार में भर देंगे। बहुत ही अच्छा ये लग रहा है, एकदम मार्केट के स्क्वैश की तरह ही लग रहा है और बहुत थिक बना है। सुपर टेस्टी ऑरेंज स्क्वैश बनकर तैयार हो गया है। इसे स्टोर करने के बारे में मैं अभी आपको बताऊंगी। इसे हमेशा कांच के कंटेनर में ही स्टोर करें और इसे फ्रिज में रख दें। एक छोटा कंटेनर तैयार करें जिससे आपको जब भी यूज़ करना हो आप छोटे कंटेनर में से ही स्क्वैश बाहर निकालें। बड़े कंटेनर को बार-बार फ्रिज से अंदर बाहर ना करें। इससे क्या होता है कि इसका टेम्परेचर बार-बार चेंज होता है, जिसकी वजह से ये स्क्वैश ख़राब हो सकता है। चलिए अब इसे यूज़ करने का तरीका भी हम आपको बता देते हैं। हमने एक कांच का ग्लास ले लिया है, जो शरबत वाला ग्लास होता है। इसमें हम दो से तीन बड़े चम्मच स्क्वैश ऐड करेंगे। इसमें अभी हम ठंडा पानी ऐड करेंगे। अगर आप गर्मियों के दिनों में ये स्क्वैश पीना चाहते हैं तो इसमें आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हैं। इसमें अभी हमें चीनी वगैरह कुछ ऐड नहीं करना है, इसे अच्छे से मिला देंगे। देखिए कितना प्यारा इसका कलर आया है। इसे हमने ऑरेंज के पीसेस से गार्निश कर दिया है। लीजिए, ऑरेंज स्क्वैश पीने के लिए रेडी है। मैं इसे टेस्ट करके आपको बताती हूँ कि ये कैसे बना है। बहुत ही स्वादिष्ट ये बना है। आप भी इस तरह से ऑरेंज स्क्वैश ज़रूर बनाकर देखिए और आपका ऑरेंज स्क्वैश कैसे बना है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। अगर आपको आज की हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस यूज़फुल रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से स्वादिष्ट रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी ज़रूर दबा दीजिए। आप हमारे वीडियोस को हमारी वेबसाइट nishamadhurima dot com पर विजिट करके भी देख सकते हैं। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप हमारे Facebook page nishamadhurima recipes को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसका लिंक शेयर ज़रूर कीजिए। फेसबुक पेज का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।